साइबर बुलिंग को समझना क्यों आवश्यक है? साइबर बुलिंग के लिए किसी व्यक्ति का उत्पीड़न करने हेतु इलेक्ट्रॉनिक माध्यम की आवश्यकता होती है, जो कि किसी व्यक्ति को धमकाने या डराने वाले संदेश प्रेषित करके किया जाता है और यह सूचना एवं प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 एवं भारतीय दंड के तहत दंडनीय अपराध है। इसके अंतर्गत किसी की फोटो या वीडियो भी उसको परेशान करने के लिए पोस्ट किया जाता है। सोशल प्लेटफॉर्म के सभी पहलुओं, जिसमें चैट रूम, ब्लॉग्स, तुरंत संदेश भेजने के माध्यम शामिल हैं, का प्रयोग साइबर बुलिंग के लिए किए जाते हैं। You mad dollar hash प्रतिशत हैश टैग एपिक फेल कोविड उन्नीस की वजह से समस्त राज्यों ने विद्यालयों को बंद कर दिया है। ऐसे में शिक्षा विभाग विभिन्न डिजिटल प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हुए सीखने की निरंतरता को बनाए रखने का प्रयास कर रहा है। लाखों की संख्या में विद्यार्थी ऑनलाइन शिक्षा से जुड़े हैं, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉनिक उपकरण एवं सूचना व संचार प्रौद्योगिकी के उपयोग में काफी वृद्धि हुई है। ये युवाओं एवं बच्चों को ऑनलाइन दुरुपयोग के खतरे में भी डाल रही है, साथ ही उनके साइबर उत्पीड़न का शिकार होने की संभावना को भी बढ़ा रही है। साइबर उत्पीड़न बड़े पैमाने पर अच्छी खासी संख्या में बच्चों एवं युवाओं को प्रभावित कर रहा है व उनके शिक्षा, स्वास्थ्य एवं कल्याण के अधिकारों पर कुठाराघात कर रहा है। साइबर बुलिंग की अच्छी खासी नकारात्मक घटनाएं हैं, जो कि शैक्षिक उपलब्धि, मानसिक स्वास्थ्य एवं जीवन की गुणवत्ता से संबंधित हैं। ऑनलाइन माध्यम से उत्पीड़ित अध्यापकों को डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने में बाधा उत्पन्न करता है और सुरक्षित, हिंसा रहित शिक्षा एवं बच्चों एवं किशोर किशोरियों के समावेशी सीखने के माहौल के विरोध में कार्य करता है। साइबर बुलिंग में शामिल है वेबसाइट पर किसी व्यक्ति द्वारा डाले गए अपडेट, फोटो एवं वीडियो पर आहत करने वाले कमेंट या गलत अफवाह पोस्ट करना, किसी व्यक्ति को अलग संस्कृति, सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि के आधार पर ऑनलाइन समूह या फोरम से बाहर कर देना, किसी व्यक्ति की सहमति के बिना उसकी फोटो डालकर उसको शर्मसार करना, किसी के अकाउंट का पासवर्ड चुराकर उस अकाउंट से किसी अन्य को उत्पीड़ित करने के लिए अवांछनीय, अनुचित संदेश भेजना।